Hello subscriber, this is Priya. तो आज स्टार्ट करते हैं class 8 history chapter 7 civilising the native educating the nation. एक बार मैं इंस्टीट्यूट में हिस्ट्री की क्लास में बच्चों को पढ़ा रही थी, तो एक स्टूडेंट ने पूछा कि मैम अभी तक के चैप्टर्स में आपने बताया कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने फार्मर पे बहुत अत्याचार किए थे, वीवर्स, आयरन स्मेल्टर और जो फैक्ट्री ऑनर थे उनके साथ भी बहुत बुरा किया था। क्या उन्होंने हमारी एजुकेशन के साथ भी कुछ ऐसा ही किया था क्या? फिर मैंने बताया हाँ बच्चों, हमारी एजुकेशन सिस्टम के साथ भी उन्होंने बहुत बुरा किया था। आज मैं इस चैप्टर में आपको वही बताने वाली हूँ। Civilising the native educating the nation. अब देखो, Native यहाँ पर उनको बोला जा रहा है जो अपने देश में रहते हैं। जैसे हम इंडियंस हैं, हम अपने देश में रहते हैं, तो हम क्या हुए, Native हुए। ऐसे ही जो अमेरिकन्स हैं वो अमेरिका में रहते हैं, तो अमेरिकन्स अमेरिका के लिए क्या हुए, Native हो गए। तो हमारी कंट्री में जो लोग रहते थे उनको ब्रिटिशर्स कहते थे कि आप सिविलाइज नहीं हो, आपको कुछ नहीं पता, आप इलिटरेट हो, अनपढ़ हो। अभी तक के चैप्टर्स में हमने देखा कि ब्रिटिशर्स ने राजा, नवाब, पीजेंट, ट्राइबल सबको परेशान किया। अब उन्होंने सोचा क्यों ना यहाँ के लोगों का कल्चर भी चेंज किया जाए, अपने अकॉर्डिंग किया जाए, और उनके कस्टम और वैल्यूज़ हैं उनको भी हटा के हम लोग अपने अकॉर्डिंग करें कि तुम्हें हमारे अकॉर्डिंग जीना है, हमारे अकॉर्डिंग करना है सब कुछ। किस टाइप के चेंजेस लेकर आए थे ब्रिटिशर्स और एजुकेशन सिस्टम कैसा था, क्या-क्या सब्जेक्ट्स लेकर आए थे वो एजुकेशन सिस्टम में, वो हम देखेंगे इस चैप्टर में। How the British saw education. British कैसे देखते थे हमारी एजुकेशन को कि हमारे इंडिया की एजुकेशन कैसी है। क्या ब्रिटिशर्स हमारी एजुकेशन को अच्छा मानते थे या बुरा मानते थे, उनके आइडियाज़ कैसे थे एजुकेशन को लेके, और इंडियंस का क्या रिएक्शन था उनके आइडियाज़ को लेकर कि क्या वो सही सोच रहे हैं, क्या उनके व्यूज़ सही हैं। The tradition of orientalism. Orientalism मतलब होता है कि कोई भी पर्सन किसी और देश के लैंग्वेज और कल्चर में बहुत ज़्यादा विश्वास रखता है कि हाँ तुम्हारे देश का भी, तुम्हारी कंट्री का भी जो कल्चर है और लैंग्वेज है बहुत अच्छी है, उसको नेगेटिव वे में नहीं देखता है। तो जैसे यहाँ पर ब्रिटिशर्स थे कुछ, तो वो हमारी जो लैंग्वेज और कल्चर के फेवर में थे कि हाँ तुम्हारी लैंग्वेज भी अच्छी है और कल्चर भी अच्छा है, लेकिन कुछ ऑपोजिट थे, तो जो फेवर में थे उन्हें बोला जाता था ओरिएंटलिज्म। 1783 में विलियम जॉन एक ब्रिटिशर थे, कैलकाटा में आए, इनको जूनियर जज बनाया गया सुप्रीम कोर्ट का।
विलियम जॉन्स एक लिंग्विस्टिक थे। लिंग्विस्टिक पर्सन वो होता है जो सभी लैंग्वेज में स्टडी करता है। तो इन्होंने बहुत सारी लैंग्वेज को स्टडी किया था, जैसे कि फ्रेंच, इंग्लिश। और ये कैलकाटा में जब आए थे तो यहाँ की भी इन्होंने लैंग्वेज देखी, संस्कृत और ग्रामर, इन सब में इसने इन्होंने बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया। और पर्शियन, अरेबिक और भी काफ़ी काफ़ी सारी लैंग्वेजेस इन्होंने अच्छे से स्टडी की थी। इस फिगर में आप देख सकते हैं कैसे मज़े से बैठ के विलियम जॉन्स पर्शियन लैंग्वेज को स्टडी कर रहे हैं। विलियम जॉन्स ने और भी काफ़ी सारे एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट को भी स्टडी किया था, जैसे रिलीजन, पॉलिटिक्स, मेडिसिन, फिलोसफी, सब कुछ ही पढ़ डाला था देखा जाए तो इन्होंने। इन सब चीज़ों को देख के तो लगता है कि जॉन विलियम्स बहुत ज़्यादा ही पढ़ाकू थे। इन पढ़ाकू को दो पढ़ाकू और मिल गए, दो इंग्लिशमैन और मिल गए थे जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे स्टडीज़ में ही, Henry Thomas Colebrooke and Nathaniel Halliday. इन दोनों ने भी बहुत ज़्यादा स्टडी की थी एंशिएंट इंडिया की। काफ़ी सारी इंडियन लैंग्वेज को इन्होंने इंग्लिश में ट्रांसलेट भी किया था। विलियम जॉन्स ने एक सोसाइटी डेवलप की जिसका नाम रखा गया एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, और इन्होंने काफ़ी सारे जर्नल्स भी लिखे, एशियाटिक रिसर्चेस, उसमें एंशिएंट इंडिया की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ की हुई थी कि एशियन इंडिया बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। जॉन्स और कोलब्रुक ब्रिटिशर्स तो थे, लेकिन ये हमारे एंशिएंट कल्चर की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे और ये सर्च करना चाहते थे कि यहाँ की जो ग्लोरी है, यहाँ पे जो इतना ज़्यादा पैसा और ये सब चीज़ें कैसे आई हैं, कैसे सिविलाइजेशन है, लोग कैसे पढ़ते हैं, कैसे एजुकेशन सिस्टम है, ये सब कुछ ये लोग डिस्कवर करने लग गए कि एंशिएंट पीरियड में यहाँ पे क्या-क्या होता था, कैसे आइडियाज़ थे, कैसे लॉज थे हिंदू और मुस्लिम के, और क्या कोई फ्यूचर डेवलपमेंट है इन सब चीज़ों का। जॉन्स एंड कोलब्रुक्स डिस्कवर करने लग गए इन सब चीज़ों को कि कैसे एंशिएंट टेक्स्ट हैं और क्या अंडरस्टैंडिंग है, कैसे ये लोग रहते हैं। इन सब चीज़ों की वजह से इनको यहाँ के रहने के लिए हेल्प भी मिलेगी, क्योंकि देखो ब्रिटिशर्स यहाँ पर आएंगे तो उन्हें यहाँ का कल्चर तो पता होना चाहिए ना कि कैसा है इंडिया का कल्चर, कैसे लोग रहा करते थे, और पूरी हिस्ट्री तो पता होनी चाहिए ना, तभी तो वो यहाँ पे राज कर पाएंगे। तो एक तरीके से वो गार्जियन भी बने थे इंडियन कल्चर के और मास्टर भी बन गए थे, रूल भी करने लग गए थे, क्योंकि उनको पूरी कमजोरी पता चल चुकी थी कि अच्छा ये लोग ऐसे रहते हैं। अब हमें इंडियंस का जो वीक पॉइंट पता चल चुका है, अब हम बताएंगे इन्हें अच्छे से। ये सब चीज़ें देख के और ब्रिटिशर्स भड़क पड़े।
जॉन्स और कुलबुक पे। कहते हैं तुम ये क्या कर रहे हो, तुम तो इंडिया का ही प्रमोशन कर रहे हो कि इंडिया की जो लर्निंग है अच्छी है, इनका एंशिएंट कल्चर अच्छा है, तुम तो वेस्टर्न लर्निंग हमारा जो ब्रिटिशर्स का है वो लाना चाहते थे ना यहाँ पर, और अब ये तो तुम उल्टा ही कर रहे हो, ये संस्कृत और पर्शियन इन सबको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हो कि ये पढ़ो ये सबसे अच्छा है और यहाँ की जो संस्कृति है बहुत ज़्यादा अच्छी है, यहाँ का कल्चर अच्छा है, हिंदू मुस्लिम के जो लॉज है वो बहुत अच्छे हैं, ये तो तुम गलत कर रहे हो। फिर वो कहते हैं जॉन्स और कुलबुक, अरे सुनो सुनो, यहाँ पे भी हमारा कुछ प्लान है, ऐसा करते हैं इनको ऐसे मीठी मीठी बातों में लाके कि तुम्हारा कल्चर अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, और यहाँ पे हम अपना फिर रूल करेंगे, पहले हम पता तो लगा लें कि इनके यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कैसे लोग रहते हैं, तभी तो इनको दबा पाएंगे, सता पाएंगे और इनके ऊपर रूल कर पाएंगे। तो सोचो इसमें भी इनका कितना ज़्यादा सेल्फिशनेस था। तो ब्रिटिशर्स का जो एम था ना वो लोगों के दिल में जगह बनाने का था कि जितने भी नेटिव्स हैं, Native मतलब जो इंडियन पीपल हैं, उनके दिल में हम अपनी जगह बना लेते हैं और फिर यहाँ पे हम अच्छे से रूल करेंगे। इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी ब्रिटिशर्स ने और एक स्कूल खोला गया मदरसा। मदरसा मतलब होता है स्कूल या कॉलेज, 1781 में कैलकाटा में। यहाँ पे अरेबिक, पर्शियन और इस्लामिक लॉज पढ़ाए जाते थे और एक हिंदू कॉलेज भी खोला था बनारस में 1791 में। यहाँ पे एंशिएंट संस्कृत टेक्स्ट के बारे में पढ़ाया जाता था। मदरसा और हिंदू कॉलेज को देखकर काफ़ी सारे ब्रिटिश भड़क उठे और क्रिटिसाइज करने लगे, बुराई करने लगे ओरिएंटलिस्ट की। ओरिएंटलिस्ट वो लोग थे जो ब्रिटिशर्स हमारे इंडियन की हेल्प कर रहे थे कि हाँ तुम्हारे यहाँ भी कॉलेज होना चाहिए, हिंदू कॉलेज होना चाहिए और जो तुम्हारे कंट्री की लैंग्वेज है वो भी अच्छी है, तो उन सब चीज़ों को सपोर्ट कर रहे थे। तो ये आपस में ही लड़ने लग गए थे क्योंकि ओरिएंटलिस्ट फेवर लेते थे कि इंडिया का कल्चर अच्छा है और बाकी जो और ब्रिटिशर थे वो ओरिएंटलिस्ट को अपोज करते थे कि तुम ब्रिटिशर होके और इनका सपोर्ट कर रहे हो, पागल हो गए हो क्या तुम। ऑफिशियल यहाँ पे ब्रिटिशर्स को बोला गया है क्योंकि काफ़ी बच्चे इस ऑफिशियल वर्ड से ना कंफ्यूज होते हैं। Grave errors of the east. अब यहाँ पे ईस्ट वर्ड क्यों बोला गया है? जो ब्रिटिशर थे वो वेस्टर्न साइड से आए थे तो उनके, उनके लिए तो ईस्ट में इंडिया ही पड़ेगा ना, तो उनके लिए ईस्ट वाला जो साइड था वो इंडिया वाला था, इंडिया, चाइना और बाकी जो भी कंट्रीज है ईस्टर्न साइड में। तो ये कहते थे कि जो ईस्ट वाले एरिया है जैसे इंडिया, वहाँ पे काफ़ी सारे एरर हैं, काफ़ी सारी गलतियाँ हैं, वहाँ के लोगों को कोई नॉलेज नहीं है, अनसाइंटिफिक थॉट्स हैं उनके, कोई साइंटिफिक थॉट नहीं है, ना कोई साइंस और टेक्नोलॉजी कुछ भी नहीं है, कोई लिटरेचर अच्छे से नहीं है, कोई सीरियसनेस नहीं है, बस ऐसे ही चलता हुआ काम करते हैं।
और बोलने लगे कि बाकी जो ब्रिटिशर है जो फेवर ले रहे हैं इन सब चीज़ों का, वो भी अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं अरेबिक और संस्कृत लैंग्वेज में। और सबसे खड़ूस तो था जेम्स मिल, इसने तो हद ही कर दी थी। इसने तो इतनी बुराई करी थी अरेबिक, संस्कृत और लिटरेचर वगैरह की कि बस पूछो ही मत। और इसने सीधा अटैक किया ओरिएंटलिस्ट पे, बोला कि तुम हो असली जड़ तो तुम हो, ब्रिटिशर्स होके भी इंडियंस को सपोर्ट कर रहे हो, उनके कल्चर को अच्छा बता रहे हो। तुम ओरिएंटलिस्ट को, Native को ये बताना चाहिए कि हमारे यहाँ के कंट्री की लैंग्वेज कैसी है वो सिखानी चाहिए, ना कि इन्हीं की लैंग्वेज को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। तुम्हें पता भी है कि एजुकेशन का एम क्या होता है, कि प्रैक्टिकली सब कुछ कराए, साइंटिफिक और टेक्निकली सब कुछ बताए, टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। क्या ये तुम सैक्रेड लिटरेचर में पढ़े हुए हो और पोइट्री पे इतना ध्यान दे रहे हो। 1830 में एक और पर्सन आए, थॉमस बैबिंगटन मैकौले। इन्होंने बोला जेम्स मिल से मैं तुम्हारे साथ हूँ, सही बात है, ये लोग ब्रिटिशर होके भी इंडियंस का साथ दे रहे हैं, ये तो गलत है। इंडिया तो एक अनसिविलाइज्ड कंट्री है, वहां पे तो किसी को कोई नॉलेज ही नहीं है। हम बताएंगे कैसे नॉलेज लेते हैं और कैसे पढ़ते हैं, क्योंकि हम इंग्लैंड से आए हैं। बेबिंगटन ने बोला कि जितनी भी Native लिटरेचर है ना इंडिया और अरेबिया की, उतनी तो हमारे यूरोप में एक लाइब्रेरी के सेल्फ में बुक रखी रहती है। ब्रिटिश गवर्नमेंट तो पता नहीं क्यों ही फालतू में पैसा वेस्ट कर रही है यहाँ के कल्चर को इम्पोर्टेंस देने में। इस ओरिएंटल लर्निंग का कोई फ़ायदा थोड़ी ना है। इसने बोला कि इंग्लिश लैंग्वेज होनी चाहिए इंडिया में, सब लोगों को इंग्लिश में पढ़ना चाहिए, उससे इनको ज़्यादा नॉलेज मिलेगी और वर्ल्ड में जितनी सारी चीज़ें हो रही हैं उसको भी अच्छे से समझ पाएंगे और डेवलपमेंट के बारे में भी पता चलेगा इनको, साइंस और फिलोसफी के बारे में भी थोड़ा कुछ समझ पाएंगे। इसका मोटिव बस एक ही था कि यहाँ का जो टेस्ट है लोगों का, वैल्यू और कल्चर सब कुछ चेंज कर डालूं मैं। मैकॉले ने इतना ज़्यादा हंगामा कर दिया था कि फाइनली इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835 में आ ही गया था। अब इस एक्ट के अकॉर्डिंग हायर एजुकेशन में इंग्लिश मीडियम में पढ़ाए जाते थे सारे सब्जेक्ट्स। और अब जो ओरिएंटल इंस्टीट्यूशन का प्रमोशन हो रहा था ना, जो हिंदी, संस्कृत, पर्शियन लैंग्वेज थी, उसको स्टॉप कर दिया गया था कि अब कैलकाटा में जो मदरासा है और बनारस संस्कृत कॉलेज है ना, वहाँ पर सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ाए जाएंगे, सिर्फ इंग्लिश ही पढ़ाया जाएगा। इन सब इंस्टीट्यूशन में एक तरीके से डार्कनेस आ गई थी, मतलब अंधेरा छा गया था, ना कोई संस्कृत पढ़ता था, ना, ना कोई पर्शियन पढ़ता था, ना कोई हिंदी पढ़ता था, क्योंकि इंग्लिश टेक्स्ट बुक आ गई थी अब और स्कूल्स में इंग्लिश ही पढ़ाया जाता था।
एजुकेशन फॉर कॉमर्स। अब यहाँ पे इंडिया में इंग्लिश लैंग्वेज तो चलो इन्होंने मीडियम बना दिया कि इंग्लिश में सब लोग बोलेंगे और जो भी हायर एजुकेशन होगी वहाँ पे भी इंग्लिश बोली जाएगी, लेकिन अब इनको कोई फ़ायदा भी तो नहीं हो रहा था ना इस चीज़ों से, तो फिर इन्होंने सोचा कि क्यों ना यहाँ से पैसा भी कमाया जाए एजुकेशन से। 1854 में जो ब्रिटिश कंपनी यहाँ पर आई थी ना इंडिया में, वो एक प्राइवेट कंपनी थी और उस कंपनी का नाम था ईस्ट इंडिया कंपनी, जो कि इंडिया में रूल कर रही थी। अब उसमें बहुत सारे डायरेक्टर्स भी थे, तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो थे ना, उन्होंने लंदन से एक एनवलप भेजा। उस एनवलप में काफ़ी सारे एजुकेशन के से रिलेटेड कुछ कुछ पॉइंट्स लिखे थे, तो उस एनवलप को बोला जाता है एजुकेशनल डिस्पैच। इस एजुकेशनल डिस्पैच को कंपनी का जो प्रेसिडेंट था ना, उसने भेजा था और उस प्रेसिडेंट का नाम था चार्ल्स वुड। तो इस वजह से इस डिस्पैच का नाम रखा गया वुड्स डिस्पैच। इस डिस्पैच में एजुकेशन पॉलिसी रिलेटेड सारे पॉइंट्स लिखे हुए थे कि कैसे कैसे एजुकेशन पॉलिसीज होनी चाहिए इंडिया में। जैसा यूरोप में होता था वैसे ही सारी चीज़ें इंडिया में अप्लाई करने की कोशिश की। और जो ओरिएंटल नॉलेज थी ना, जैसे हिंदी और संस्कृत और पर्शियन, इन सबको नेगेटिव वे में देखा गया कि ये बहुत बेकार है, आपको ये लैंग्वेज नहीं पढ़नी चाहिए। अब देखो ब्रिटिशर्स के तो मज़े ही मज़े आ गए, क्योंकि अब ये लोग यूरोप में जो भी होता था, जैसे भी स्टडीज़ होती थी वैसे ही इंडिया में कराते थे। इस वजह से जो भी इंडिया के लोग थे वो वैसा ही सीखते थे। अब जैसा मैं आपको पढ़ाऊंगी अब वैसा ही तो सीखोगे ना, तो ऐसे ही ब्रिटिशर्स जो भी पढ़ाते थे इंडियंस को, तो वो लोग वही सीखते थे। इस वजह से ट्रेड और कॉमर्स में भी ब्रिटिशर्स को बहुत फ़ायदा होता था, क्योंकि वो अपने अकॉर्डिंग ही ट्रेड चलाते थे, अपने अकॉर्डिंग ही कॉमर्स चलाते थे। और उन्होंने इंडियंस के माइंड में ये बात बिठा दी थी कि जो ब्रिटिशर्स के गुड़ होते हैं, जो भी सामान ब्रिटिश से आता है, यूरोप से आता है, वो सामान बहुत ही अच्छा होता है और हमें वो बाय करना चाहिए, ख़रीदना चाहिए। और जो इंडिया में सामान मिलता है वो बहुत बेकार होता है, उसकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं होती है। तो ये सब चीज़ें एजुकेशन फील्ड में पढ़ाई जाती थी कि यूरोप की सारी चीज़ें बहुत अच्छी होती है और इंडिया की सारी चीज़ें बहुत बेकार होती हैं, तो हमें अपने आप को चेंज करना चाहिए। वुड डिस्पैच में काफ़ी सारे पॉइंट्स ऐसे लिखे थे कि बिल्कुल ही नेगेटिव बताया जा रहा था इंडियंस को कि आप लोगों को कुछ नहीं पता कि ऑनेस्ट कैसे बनना चाहिए, हम बताएंगे, आप लोग हमारे लिए ऑनेस्ट बनो, ईमानदार बनो और आपको हमारे लिए ही काम करना पड़ेगा, हम ही सुपीरियर हैं और हम लोग ही सिविल सर्वेंट्स को भेजेंगे जो कि यहाँ पर आप लोगों का सबका ध्यान रखेंगे कि सब लोग वुड डिस्पैच के जो रूल्स हैं वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। आपकी जो लिटरेचर है उसमें बहुत सारे एरर है, बहुत गलत है। हमारे यहाँ की लिटरेचर बहुत अच्छी है, हमारे यहाँ के जो भी काम है वो बहुत अच्छा है, वो लोगों की स्किल को डेवलप करता है। अब इतना कुछ बोल बोल के ना ब्रिटिशर्स ने हम लोगों के माइंड में ये बिठा दिया कि जो वो लोग हैं वो बहुत सुपीरियर हैं, उनकी लैंग्वेज इंग्लिश बहुत अच्छी है, हमारी लैंग्वेज बहुत बेकार है, हमें कुछ भी नहीं पता है, उन्हें सारी नॉलेज है, उनसे हमें सब कुछ सीखना चाहिए।
1854 का ये जो वुड डिस्पैच था ना, इसके अकॉर्डिंग एजुकेशन डिपार्टमेंट भी बन गए। अब बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी डेवलप हो गई कि उसमें इंग्लिश पढ़ाई जाती थी। पहले तो सिर्फ छोटे मोटे पाठशाला होती थी जो कि हम लोग चलाते थे, लेकिन अब जब ये ब्रिटिशर्स आए ना तो इन्होंने बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ बना दी और उसमें इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट रख दिया। सबसे पहले इन्होंने यूनिवर्सिटी कैलकाटा, मद्रास और बॉम्बे में इस्टेब्लिश किया था। उस टाइम पे 1857 का रिवॉल्ट भी चल रहा था मेरठ और दिल्ली में। आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं कि वुड डिस्पैच क्या होता है और कौन-कौन से स्टेट में सबसे पहले यूनिवर्सिटी स्टेब्लिश हुई थी, तो कैलकाटा, मद्रास और बॉम्बे में हुई थी। इस वजह से जो स्कूल एजुकेशन का सिस्टम था ना वो भी काफ़ी चेंज हो चुका था। इस फिगर में आप देख सकते हैं बॉम्बे की यूनिवर्सिटी है जो ब्रिटिशर्स ने बनाई थी। यही है वो पर्सन थॉमस बैबिंगटन मैकॉले जिसने पूरा एजुकेशन सिस्टम चेंज किया था। मन तो करता है इसकी चटनी बना डालूं। The demand for moral education. अब बहुत सारे ब्रिटिशर्स इंडिया में आए और वो क्रिश्चियन मिशनरीज थे। अब इन मिशनरीज ने बोला कि एजुकेशन में ना मोरल एजुकेशन भी होनी चाहिए, यानी कि रिलीजन से रिलेटेड भी कुछ लोगों को बताना चाहिए। तो बाकी के जो ब्रिटिशर्स थे ना, जो अच्छे से एजुकेशन सिस्टम चला रहे थे यहाँ पर, तो वो बोलते हैं अरे बहुत मुश्किल से तो यहाँ पर हमने यूनिवर्सिटी ओपन कराई है और इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट करवाया है, कैसे कैसे लड़ाई करके तुम कहाँ से आ गए, भागो यहाँ से। तो मिशनरीज ने बोला कि हम तो क्रिश्चियन एजुकेशन को प्रमोट करने आए हैं कि हर स्कूल में, हर कॉलेज में क्रिश्चियंस के बारे में ही बताया जाए कि जो हमारा धर्म है, क्रिश्चियनिटी है, वो अच्छी है और हिंदू मुस्लिम का रिलीजन बहुत बेकार है। तो ब्रिटिशर्स बोलते हैं अरे तूफान मचाओगे क्या, इतनी मुश्किल से तो हमने कैसे कैसे करके इंस्टीट्यूट ओपन किया है और जो स्कूल्स है वो ओपन किए हैं, अब तुम इतनी ज़्यादा टांग अड़ाओगे उनके धर्म में भी, रिलीजन में भी इतनी टांग अड़ाओगे तो वो गुस्सा हो जाएंगे और फिर रिवॉल्ट हो जाएगा, समझा करो हमारी बात को। लेकिन ये मिशनरीज नहीं माने, ये बोलने लगे कि नहीं, हमें यहाँ पे क्रिश्चियन एजुकेशन को प्रोवाइड कराना है और इनके रिलीजन को बिल्कुल ही ख़त्म करना है, इन सबको हम क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर देंगे। लेकिन फाइनली इन्होंने सेरमपुर में एक कॉलेज ओपन कर ही दिया। वहाँ पे क्रिश्चियनिटी के बारे में बताया जाता था कि जितने भी रिलीजन के लोग हैं सब लोग क्रिश्चियन में कन्वर्ट हो जाओ, सब लोग क्रिश्चियन बन जाओ, कोई भी हिंदू मुस्लिम नहीं रहेगा। फिर धीरे धीरे करके इन्होंने और जगह भी कॉलेज स्टैब्लिश कर लिए थे। अब बाकी जो ब्रिटिशर्स थे ना, जो इनका अपोज कर रहे थे कि तुम पागल हो गए हो क्या, ऐसे क्यों कर रहे हो, ये लोग भड़क गए तो इतनी मुश्किल से तो हमने इंस्टीट्यूट ओपन किया है, कॉलेज ओपन किए हैं, यूनिवर्सिटीज़ ओपन की हैं, जैसे तैसे करके लड़ाई वड़ाई करके, तो वो भी इनके फेवर में आ गए क्योंकि ये देख रहे थे कि चलो ये लोग तो लड़ ही नहीं रहे हैं, इंडियंस तो कुछ बोल ही नहीं रहे हैं, इनको चाहे क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दो चाहे इनके साथ कुछ भी कर दो, ये तो शांत ही है।
इस फिगर में आप देख सकते हैं ये सेरमपुर कॉलेज है जो कि मिशनरीज ने ही ओपन किया था। यहाँ पे सबको बोला जाता था कि जो क्रिश्चियन रिलीजन है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, सुपीरियर है, और उसके सारे पॉजिटिव पॉइंट बताए जाते थे और लोगों को बोला जाता था कि आप इस रिलीजन में कन्वर्ट हो जाओ। आज भी आपने देखे होंगे काफ़ी सारे क्रिश्चियन स्कूल्स होते हैं, तो वो सारे इन मिशनरीज की वजह से ही बने हैं। What happened to the local schools? पहले लोकल स्कूल कैसे हुआ करते थे जब ब्रिटिशर्स ने कोई स्कूल या यूनिवर्सिटी नहीं बनाई थी? तो पहले आप देख सकते हैं इस फिगर में एक ये पर्सन खड़े हुए हैं, ये टीचर हैं और बाकी सारे ही स्टूडेंट हैं। तो ऐसे चलता था पहले के टाइम पे, लेकिन ब्रिटिशर्स ने सब कुछ चेंज कर डाला। अब हम देखेंगे कि ब्रिटिशर्स के टाइम पर कैसे स्कूल हुआ करते थे और कैसे कैसे उन्होंने स्कूल का सारा सिस्टम चेंज कर दिया था। The report of William Adam. बात है कुछ 1830 की। विलियम एडम एक स्कॉटिश मिशनरी थे। ये बंगाल और बिहार वाले एरिया में गए देखने के लिए कि इंडिया का एजुकेशन सिस्टम कैसा है। तो उन्होंने देखा कि यहाँ पे तो वर्नाकुलर स्कूल्स हैं, यानी कि लोकल लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा है। जैसे कि कोई तमिलनाडु वाला एरिया है तो वहाँ पे तमिल लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा है। वर्नाकुलर वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आपसे पूछा भी जाता है। तो वर्नाकुलर का मतलब होता है जो हमारी लोकल लैंग्वेज है। जैसे आप अगर बंगाली है तो आपकी लैंग्वेज बंगाली में होगी, अगर आप तमिलनाडु में रहते हैं तो आपकी लैंग्वेज तमिल होगी, अगर आप उड़ीसा में रहते हैं तो आपकी लैंग्वेज ओडिया होगी। तो ये सारा कुछ वर्नाकुलर होता है, लोकल लैंग्वेज बोला जाता है। एडम ने देखा एक लाख पाठशाला है। जैसे आजकल स्कूल होते हैं ना, पहले के टाइम पे पाठशाला हुआ करती थी, स्कूल को पाठशाला बोलते थे। तो बंगाल और बिहार वाले एरिया में इन्होंने देखा और हर एक इंस्टीट्यूशन में बीस स्टूडेंट से ज़्यादा नहीं है। और जब इन्होंने देखा कि टोटल ट्वेंटी लाख बच्चे ऐसे पढ़ रहे हैं पाठशाला में, और पाठशाला को बनाने में कोई रिच पर्सन ही अपने पैसे देता है कि जाओ पाठशाला बना लो, और वहाँ पे जो टीचर होता है उसे बोला जाता है गुरु। इन्होंने एक और चीज़ नोटिस करी कि जो एजुकेशन सिस्टम है ना वो बहुत फ्लेक्सिबल है। फ्लेक्सिबल मतलब कभी भी आओ कभी भी जाओ, कोई फिक्स फीस नहीं है, कोई भी प्रिंटेड बुक्स नहीं है, कोई सेपरेट स्कूल बिल्डिंग नहीं है, कोई बेंचेस चेयर नहीं है, नीचे बैठ के बच्चे पढ़ रहे हैं, कोई ब्लैक बोर्ड भी नहीं है, कोई सेपरेट क्लासेस भी नहीं है, सब लोग इकट्ठे ही पढ़, पढ़ रहे हैं बैठ के, कोई भी उनका अटेंडेंस नहीं हो रही है, कोई एग्जाम ही नहीं हो रहे हैं, कोई टाइम टेबल भी नहीं है, और सब लोग एक ट्री के नीचे बैठे हुए हैं और आराम से पढ़ रहे हैं। विलेज में अगर कोई शॉप है तो वहाँ पे बैठ के पढ़ लिया, या फिर टेम्पल हो तो टेम्पल में पढ़ लो, मतलब कहीं भी बैठ के गुरु हो जाते थे शुरू।
अगर कहीं पे फीस ली भी जाती थी तो वो पेरेंट्स की इनकम के अकॉर्डिंग ली जाती थी। अगर कोई रिच होता था तो ज़्यादा पैसे और अगर कोई पुअर होता था तो कम पैसे। टीचर ओरली पढ़ाते थे क्योंकि ना तो कोई वाइट बोर्ड होता था ना ब्लैक बोर्ड होता था और गुरु को ही डिसाइड करना पड़ता था कि वो क्या पढ़ाएंगे, अपने अकॉर्डिंग पढ़ाते थे कुछ भी। सभी स्टूडेंट्स एक साथ बैठते थे चाहे वो कोई सी भी क्लास में हो। लेकिन जब गुरु को कुछ बताना होता था तो सेपरेट ग्रुप बनाते थे बच्चों के और फिर उनको समझाते थे और पढ़ाते थे। एडम ने नोटिस किया कि फ्लेक्सिबल सिस्टम इसीलिए है क्योंकि यहाँ के जो लोकल लोग हैं ना उनको ये चीज़ सूट करती है, क्योंकि जब भी हार्वेस्ट होता है तो फार्मर्स को अपने बच्चों को भी लेके जाना पड़ता है खेतों में कि चलो और हमारे साथ हार्वेस्ट करो। तो हार्वेस्ट के टाइम पे पाठशाला बंद हो जाती थी, कोई पढ़ाई नहीं होती थी। सभी टीचर और बच्चे जाके एग्रीकल्चर खेती बाड़ी में लग जाते थे। खेती बाड़ी होने के बाद वो लोग पाठशाला में आते थे और दोबारा से क्लासेस स्टार्ट हो जाती थी। तो फार्मर्स अपने बच्चों को ऐसे पढ़ाया करते थे और ऐसे एजुकेशन सिस्टम हुआ करता था पहले के टाइम पे। न्यू रूटीन्स, न्यू रूल्स। अब ये सब कुछ देख के ब्रिटिशर्स ने सोचा कि यहाँ तो सब कुछ गड़बड़ है, तो यहाँ पे कंपनी को बोला जा रहा है ब्रिटिशर्स। उन्होंने काफ़ी सारे चेंज किए लोकल पाठशाला में और कहा कि जो वर्नाकुलर एजुकेशन है ना, अपनी लैंग्वेज में तुम बच्चों को पढ़ा रहे हो, ये गलत है और हमारे अकॉर्डिंग करो तुम, हम बताएंगे नया सिस्टम। उन्होंने नए नए सिस्टम इम्पोज कर दिए। ब्रिटिशर्स ने काफ़ी सारी चीज़ें इंट्रोड्यूस की, कहा कि बहुत सारे रूल्स भी स्टैब्लिश होंगे और रेगुलर इंस्पेक्शन भी हुआ करेगा स्कूल्स में, क्योंकि ना तो यहाँ पे कोई एग्जाम होते हैं, ना कुछ होता है, ना कोई लोग देखते हैं कि कैसे क्या चल रहा है। इन सब चीज़ों को इम्प्रूव करना पड़ेगा। ब्रिटिशर्स ने सारे सिस्टम चेंज कर दिए और बोला कि एक गवर्नमेंट पंडित को अपॉइंट किया जाएगा और ये जो गवर्नमेंट पंडित होगा ना, इसके अंडर में फाइव स्कूल्स होंगे। इन फाइव स्कूल में ये विजिट किया करेंगे और देखेंगे कि जो भी गुरु हैं क्या वो अच्छे से बच्चों को पढ़ा रहे हैं, और टाइम टेबल के अकॉर्डिंग उन्हें एक पीरियोडिक रिपोर्ट भी सेंड करनी पड़ेगी। यहाँ पे अब बच्चों के लिए बुक्स भी आने लग गई थी और एनुअल एग्जामिनेशन भी होने लग गए थे। तो एग्जाम वगैरह देखो ये ब्रिटिशर्स ही लेकर आए हैं। अब बोला गया कि आपको फीस भी पे करनी पड़ेगी अगर आप स्कूल में आएंगे तो, और डेली आना पड़ेगा आपको क्लास में, और जो बच्चा जिस सीट पे बैठा है लास्ट पीरियड तक वो उसी सीट पे बैठेगा, अपनी सीट चेंज नहीं करेगा अपने अकॉर्डिंग। उसको न्यू रूल्स भी अपनाने पड़ेंगे और डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा। काफ़ी पाठशाला ने इनके रूल अपना लिए थे, लेकिन कुछ लोग थे जो इनको नहीं सपोर्ट कर रहे थे, कह रहे थे नहीं हमें कोई नया सिस्टम नहीं लाना, हमारा तो पुराना ही सिस्टम अच्छा है। लेकिन फाइनली बाद में उन्हें हार माननी ही पड़ी। सोचा कि ब्रिटिशर से कौन पंगा ले, इनके अकॉर्डिंग ही न्यू रूल बना लेते हैं हमारी पाठशाला में। न्यू रूल के अकॉर्डिंग डेली क्लास होती थी। अब जो पुअर फैमिली के बच्चे थे, जो फार्मर थे, पीजेंट थे, उनको हार्वेस्ट के टाइम पे तो लेके जाना पड़ता था अपने बच्चों को कि चलो खेती बाड़ी करो। रेगुलर अटेंडेंस की वजह से वो लोग लेके ही नहीं जा पा रहे थे, तो इस वजह से पुअर जो फैमिलीज थी उनके बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। The agenda for a national education. अब ये जो भी चेंजेस आए थे पाठशाला के अंदर कि पाठशाला से स्कूल में कन्वर्ट कर दिया, सारे ब्रिटिशर्स के रूल हो गए, इन सबको ना कुछ लोगों ने तो फेवर किया कि हाँ चलो सही है, काफ़ी इंडियंस तो फेवर में थे, लेकिन काफ़ी लोग इसको अपोज करने लग गए थे कि नहीं गलत है, ऐसे तो हमारे इंडिया के एजुकेशन सिस्टम में सब कुछ कचड़ा मच जाएगा, कोई हिंदी संस्कृत को पहचानेगा ही नहीं, सब लोग इंग्लिश में ही बात करेंगे, यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेस में बहुत गलत हो जाएगा और यहाँ पर इतना पैसा खर्च करना पड़ेगा एजुकेशन पे, तो जो पुअर पीपल है वो तो एजुकेशन पे पैसा खर्च कर ही नहीं पाएंगे, वो तो पीछे रह जाएंगे। जो इंडियन अगेंस्ट थे वेस्टर्न एजुकेशन के, जो ब्रिटिशर्स लेकर आए थे न्यू न्यू रूल, तो उनमें से दो के नाम बताए हैं, महात्मा गांधी और Rabindranath Tagore. English education has enslaved us. English education हमें एक तरीके से दास बना रही थी, नौकर बना रही थी अपना। महात्मा गांधी ने बोला कि ये जो ब्रिटिशर्स है ना, हम इंडियंस के माइंड में ये चीज़ डालना चाहते हैं कि हमारे यहाँ की एजुकेशन बेकार है और इनके यहाँ की एजुकेशन बहुत अच्छी है, तो ये चीज़ बहुत गलत है, हमारे कल्चर को ऐसे किया जा रहा है, ये तो बहुत गलत बात है, ये तो पॉइजन एक तरीके से जहर फैला देंगे हमारे पूरे इंडिया के लोगों के माइंड में कि इंडिया की लैंग्वेज अच्छी नहीं है और इंडिया के लोगों को इन्फीरियर फील कराएंगे, उन्हें अच्छा नहीं लगेगा, उन्हें लगेगा कि हाँ जो ब्रिटिशर्स हैं वही सुपीरियर हैं, उनकी लैंग्वेज अच्छी है और वहाँ पे जो भी होता है सब कुछ अच्छा ही अच्छा होता है। तो ऐसे तो हम नौकर ही बन के रह जाएंगे, इन लोगों के गुलाम ही बन के रह जाएंगे और ब्रिटिश हमेशा हम पे रूल ही करते रहेंगे। हमारी डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट भी तो हर्ट हो रही है इससे, इसलिए इन्होंने एक नेशनल मूवमेंट स्टार्ट कर दिया और सभी बच्चों को बोला कि इनके एजुकेशन इंस्टीट्यूट को छोड़ दो, क्योंकि ये ब्रिटिशर्स हमें अपनी तरह बनाना चाहते हैं, ये तो हमें गुलाम बनाकर ही छोड़ेंगे। महात्मा गांधी बोलते थे कि इंडियन लैंग्वेज में ही हमें पढ़ाई करनी चाहिए, अगर हम इंडियन लैंग्वेज में नहीं पढ़ेंगे तो हम इंडिया की लैंग्वेज ही भूल जाएंगे और अपने ही लैंड पे, अपने एरिया पे हम एज ए स्ट्रेंजर दिखेंगे, एक अजनबी लगेंगे, क्योंकि हमें बोलना तो आएगा नहीं। अगर इंग्लिश आ जाएगी तो फिर हम इंग्लिश ही बोलेंगे, लोकल लैंग्वेज बोल ही नहीं पाएंगे और अपने कल्चर को ही बिल्कुल भूल जाएंगे। महात्मा गांधी का मानना था कि हमें ओरल नॉलेज पे फोकस करना चाहिए, टेक्स्ट बुक से नहीं होगा। आप तोते की तरह रट लो और आप कुछ आता नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है तो क्या फ़ायदा, तो प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए। इनका मानना था कि एजुकेशन हमारे माइंड और सोल को डेवलप करती है, दिमाग को विकसित करती है, तो इसलिए अगर कुछ हमें डेवलप करना है तो उसके लिए प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है।
जैसे कि लोग अगर क्राफ्ट चीज़ें सीखेंगे कि ऐसे बनता है, क्या चीज़ बनती है, तो अगर प्रैक्टिकली देखेंगे तो उन्हें ज़्यादा नॉलेज होगी, वो अच्छे से चीज़ों को समझ पाएंगे और उनका माइंड भी डेवलप होगा। फिर जितने भी नेशनलिस्ट थे जैसे गांधी जी और टैगोर, तो उनकी जो थिंकिंग थी बिल्कुल डिफरेंट थी ब्रिटिशर से। इस फिगर में आप देख सकते हैं महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। मेरे हिसाब से तो ये दोनों बात कर रहे हैं कि ब्रिटिशर्स को जल्दी भगाओ, नहीं तो ये लोग सबको अंग्रेज ही बना देंगे इंग्लिश पढ़ा पढ़ा के सभी स्कूलों में। टैगोर्स एबोर्ड ऑफ पीस, ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, मैं आपको सुनाती हूँ। एबोर्ड ऑफ पीस मतलब होता है शांति वाली जगह, तो इसको हिंदी में बोला जाता है शांति निकेतन। रविन्द्रनाथ टैगोर ने एक इंस्टीट्यूशन स्टार्ट किया था 1901 में। रविन्द्रनाथ टैगोर जब छोटे से थे तो इनको स्कूल जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। सफोकेशन होती थी, घबराहट होती थी स्कूल जाने से, और इनको एक जेल की तरह लगता था क्योंकि ये गेम्स खेलना चाहते थे, लेकिन गेम्स का तो कोई पीरियड ही नहीं होता था उस टाइम पे। जब टीचर बच्चों को पढ़ा रहे होते थे तो ये इधर उधर देखते थे, मतलब कंसंट्रेशन नहीं लगता था इनका पढ़ाई में बिल्कुल भी। इनकी स्कूलिंग कैलकाटा में हुई थी, तो इनके स्कूल डेज तो बहुत ही बेकार रहे थे इनके लिए। इन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं एजुकेशन में ही कुछ चेंजेस लेकर आऊं, जिससे कि स्कूल में जब जाएं बच्चे तो वो खुश होकर जाएं, क्रिएटिव बने और अपने थॉट्स और डिज़ायर को अपने टीचर के सामने रख सके, फ्रेंडली नेचर हो। ब्रिटिशर्स ने जो इतने सारे रिस्ट्रिक्शन, डिसिप्लिन वगैरह लगा दिए हैं, ये सब चीज़ें गलत है। हमें सेल्फ लर्निंग करनी चाहिए। जो हमारे टीचर्स होते हैं वो थोड़े इमेजिनेटिव होने चाहिए, थोड़ा उनका फ्रेंडली नेचर होना चाहिए। ये क्या एकदम स्ट्रिक्ट रहेंगे तो बच्चे तो वैसे ही डरेंगे ना, वो तो उनको जो आता होगा वो भी भूल जाएंगे। अच्छा, मुझे एक बात बताइए कि आप सबके जो टीचर्स हैं वो फ्रेंडली हैं या बहुत स्ट्रिक्ट हैं? रविन्द्रनाथ टैगोर क्रिएटिव लर्निंग में विश्वास करते थे कि लोगों को, बच्चों को क्रिएटिव होना चाहिए। इन्होंने फिर एक स्कूल को सेटअप किया जो कि 100 किलोमीटर, 100 किलोमीटर कैलकाटा से दूर था, जिसका नाम रखा गया एबोर्ड ऑफ पीस, शांति निकेतन। आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ, इसमें लिखा नहीं है, लेकिन जो आपका गेम्स पीरियड होता है ना, वो रविन्द्रनाथ टैगोर जी की वजह से हुआ है। उन्होंने कहा था कि बच्चों का एक गेम्स पीरियड भी होना चाहिए। रविन्द्रनाथ टैगोर और महात्मा गांधी जी के काफ़ी थॉट्स तो सिमिलर थे क्योंकि दोनों ही ब्रिटिशर से चिढ़ते थे, लेकिन कुछ थॉट थोड़े डिफरेंट भी थे। गांधी जी को बिल्कुल भी नहीं पसंद था वेस्टर्न सिविलाइजेशन और उनकी मशीन और टेक्नोलॉजीज तो बिल्कुल भी नहीं, लेकिन रविन्द्रनाथ टैगोर बोलते थे कि हमें साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में भी पता होना चाहिए। और शांति निकेतन के अंदर वो सारे सब्जेक्ट्स की नॉलेज देना चाहते थे बच्चों को, साइंस हो, टेक्नोलॉजीज हो, चाहे आर्ट, म्यूजिक, डांस, सब कुछ।
इस फिगर में आप देख सकते हैं रविन्द्रनाथ टैगोर जी बैठे हुए हैं और ये इनका पूरा शांति निकेतन है, स्कूल है। बहुत लोग और थिंकर्स ये सोचते हैं कि जो नेशनल एजुकेशन सिस्टम है वो अच्छा है, उसमें चेंजेस आने चाहिए ब्रिटिशर्स के अकॉर्डिंग। लेकिन कुछ बोलते हैं कि क्या इसका कोई ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन नहीं है, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हमारा जो कल्चर है उस पर कोई बैड इम्पैक्ट ना पड़े और हमारी एजुकेशन भी बहुत अच्छी हो जाए। तो इन सब चीज़ों के ऊपर डिबेट होती आ रही है। इंडिपेंडेंस के बाद भी आज भी एजुकेशन को लेके काफ़ी सारी डिबेट्स होती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं अब हमारा कोडिंग आ गया है सब्जेक्ट में। अच्छा, मुझे ये बताओ कि किस किस को कोडिंग पसंद है जो आपके न्यू सब्जेक्ट आया है। एल्सवेयर, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है तो आप एल्सवेयर को एग्जाम में छोड़ के भी जा सकते हैं, इसमें से कोई क्वेश्चन नहीं आता है। इसमें यही बताया हुआ है कि जो एजुकेशन सिस्टम था ना, उसकी वजह से जो पुअर पीपल्स थे वो लोग कितना ज़्यादा सफ़र कर रहे थे, कितनी प्रॉब्लम हो रही थी उन्हें। एक तो वो फीस भी नहीं दे पाते थे, ऊपर से बच्चे जो थे वो अटेंड नहीं कर पा रहे थे क्लास, क्योंकि उन्हें एग्रीकल्चर में, खेती बाड़ी में भी अपना हाथ बंटवाना पड़ता था अपने पेरेंट्स के साथ। आपको ये चैप्टर अगर अच्छे समझ आया है तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में मैच द फॉलोइंग के आंसर्स दो और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.